नमस्कार। बारिश का मौसम है और ऐसे मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम, छींके आना या बुखार होना ये बहुत स्वाभाविक है, चाहे वो बच्चा हो या बड़ा, सभी को ये परेशानी हो रही है। ये परेशानियाँ हमें बार बार क्यों होती हैं और क्या इनका इलाज सिर्फ और सिर्फ एंटीबायोटिक या एंटी हिस्टामिन जैसी दवाई ही है, या फिर ऐसा कुछ उपाय भी है जो आपको निरंतर स्वस्थ रखे? Ayurveda में ऐसे कई सारे उपाय हैं जिन्हें अपना कर आप इन मौसमी बीमारियों से अपने आप को बचा सकते हैं। ऐसे ही उपायों में पहला उपाय है कि जैसे ही मौसम परिवर्तन होता है, हमारे शरीर की जो अग्नि रहती है यानी जो डाइजेस्टिव फायर है वो कम होने लगती है, जिसे Ayurveda में मंदाग्नि कहा गया है, उसे हमें इन्हेंस करने की जरूरत है। कैसे इन्हेंस करें? पहली ये चीज, आप गर्म पानी का रोज सेवन करें तो आपका मेटाबॉलिज्म डेफिनेटली इंक्रीज होने वाला है गर्म पानी से, क्योंकि गर्म पानी में जो गुण हैं वो आपके शरीर के टॉक्सिन्स है या इनडाइजेस्टेड जो मटेरियल जो आपकी आंतों के अंदर में पड़ा है या मौसम परिवर्तन के साथ साथ में जो वात पित्त कफ दोष ऊपर नीचे हो रहे हैं उन्हें वो संतुलित लाने का काम करता है, आपके मोशन को वो रेगुलेट करने का काम करता है, आपके शरीर से वो टॉक्सिन्स बाहर निकालने का काम करता है। आप अपनी अग्नि को और कैसे बढ़ाएं, तो इसका दूसरा उपाय है, एक गिलास पानी लीजिए, एक टुकड़ा अदरक का, पाँच से दस काली मिर्ची और दस पत्ते आप तुलसी के लीजिए, इन्हें फूट करके आप पानी में उबाल लीजिए। एक गिलास पानी को आप आधा गिलास तक रिड्यूस कर दीजिए और रिड्यूस करने के बाद में उसे आप छान करके थोड़ा सा चाहे तो गुड़ मिला करके आप उसे सेवन कर सकते हैं। नित्य प्रतिदिन सेवन करने से कफ जैसे रोग आपके शरीर से भाग जाएंगे। उसके अलावा अदरक और काली मिर्ची आपकी जठराग्नि को बढ़ाता है, आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। तुलसी आपकी इम्यूनिटी को एनहांस करती है, एक तरह से एंटीबायोटिक का काम करती है आपके शरीर में। और जब आप इसका डेली सेवन करते हैं तो यह आपके शरीर में एक अद्भुत सुरक्षा चक्र प्रदान करती है, जिससे ये मौसमी बीमारियां बार बार आपको परेशान नहीं करती। तीसरा उपाय है, आप एक गिलास दूध के अंदर में आधा चम्मच हल्दी और चौथाई चम्मच जायफल नटमेग, इसे आप उबाल करके रोज रात को आप पी सकते हैं। इसको पीने से नटमेग यानी जायफल भी ऐसा ही है जो हमारे शरीर में कफ जनित व्याधि, वात जनित व्याधियों से हमें रक्षा करता है। साथ ही साथ जायफल वो आपके शरीर में कहीं पर भी जो हल्का फुल्का दर्द रहता है, जिसे हम अंग दर्द कहते हैं, या जो एक रेस्टलेसनेस की फीलिंग रहती है, वो नटमेग दूर करता है। तीसरा उपाय आप क्या कर सकते हैं इसमें, जिनकी नाक बंद रहती है या जिन्हें बार बार छींकें आती है, उनके लिए आप अणु तेल या षडबिंदु तेल, इनमें से कोई भी एक तेल या घर पे मौजूद सरसों का तेल, आप उसे थोड़ा हल्का गर्म कीजिए। गर्म करने के बाद में अच्छा ध्यान रखिएगा कि इसे आप इनडायरेक्ट गर्म करें, आप डायरेक्ट तेल को अग्नि पर गर्म ना करें, वरना उसकी जो पोटेंसी है वो चली जाएगी। गर्म पानी के अंदर में आप तेल की कुछ बूंदे किसी पात्र में रख दीजिए और उसे गर्म कीजिए। जब वो हल्का गर्म हो जाए तो उसे आप नाक के दोनों नथुनों में आप दो दो बूंद रोज डालिए। ऐसा करने से जितने भी आपके साइनस ब्लॉकेज है, यानी ये जो यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे जो आपके साइनस है उसमें जमा जो कफ बाहर निकलना चालू हो जाएगा। जितना भी कफ है वो आपके गले में आएगा, उसे आप थूक देना है। और साथ ही साथ अगर आप स्टीम लेते हैं तो भी आपको बहुत आराम मिलेगा। जितना कफ है आपके सिर में जमा, जिसके कारण से आपको दर्द दर्द हो रहा है या आपको बार बार छींकें आ रही हैं, तो उनसे आपको निजात मिलना शुरू हो जाएगा। इसके बाद में हम और क्या कर सकते हैं अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, तो नित्य प्रतिदिन आप आंवले का सेवन कर सकते हैं। आंवला इस मौसम में तो उपलब्ध नहीं है, ज़्यादातर सर्दियों में मिलता है, तो आंवले का चूर्ण आपके पास तो उपलब्ध है। आंवले का मुरब्बा भी बाजार में मिलता है और अब तो च्यवनप्राश भी आपको बारह ही महीने मिलते हैं। तो ऐसे में आप इनमें से किसी भी चीज़ से, जैसे आंवले का पाउडर हो गया, तो आधा चम्मच आंवले का पाउडर आप अगर डेली सेवन करते हैं, या आप त्रिफला चूर्ण का भी अगर आप सेवन करते हैं, तो इससे भी आपके जो शरीर के टॉक्सिन्स है वो बाहर निकलेंगे और साथ ही साथ में वो एक रसायन का काम करेगा, यानी आपकी बॉडी को रिजनरेट करने का काम करेगा। और वो जो रिजनरेशन जो है वो आपको इन सारी मौसमी बीमारियों से रक्षा करने का काम करेगी। तो इन सब उपायों को अगर आप एक एक करके या आपकी सहूलियत के हिसाब से जो आपको सूट हो, जो आपको समझ में आए, वो आप कर सकते हैं। अच्छा, जिन्हें ज़्यादा खांसी लग रही हो, बहुत ज़्यादा खांसी रहती है, सूखी खांसी रहती है, वो व्यक्ति पाँच मुनक्का और उसमें थोड़ी काली मिर्च और साथ ही साथ में हल्का सा सेंधा नमक अगर आप मिला करके भिगो करके आप रखते हैं थोड़ी देर, और उसके बाद में उसे अगर आप मुंह में रखते हैं तो आपकी खांसी आना बंद हो जाएगी। आप और ऐसे ही उपाय है, जैसे आप अदरक के रस को शहद के अंदर में अगर डाल के चाटते हैं तो भी आपकी खांसी आना बंद हो जाती है। तो अगर अगर ये सारे प्रयोग अगर आप करते हैं या इनमें से कोई एक दो प्रयोग भी अगर आप करते हैं तो डेफिनेटली आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों याद रखें, बीमारी के शुरुआत में ही एंटीबायोटिक का प्रयोग ना करें। हम जाने अनजाने में या हम डॉक्टर्स के पास में जाते हैं और सीधा ही सब आप तो कोई एंटीबायोटिक लिख दो तो हमें आराम मिल जाएगा, और या एंटी हिस्टामिन लिख दो, कोई सिट्रिजिन लिख दो, कोई और ज़्यादा अगर परेशानी लगती है तो डॉक्टर्स स्टेरॉइड भी लिख देते हैं। तो इनका प्रयोग आप कम से कम करें। जागरूक बने कि एंटीबायोटिक अगर आप अभी ले रहे हैं, छोटी छोटी बीमारियों में अगर आप एंटीबायोटिक ले रहे हैं, तो ये एंटीबायोटिक आपके शरीर में एक रेजिस्टेंस पैदा कर देता है, जिसके कारण से जब अगर कोई बड़ी बीमारी होगी या जब हमें वाकई में इन एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत होगी तो वो एंटीबायोटिक्स हमारे शरीर में उतना काम नहीं करेगी, तब हमें हायर एंटीबायोटिक्स की तरफ में जाना पड़ेगा। और जैसे जैसे हम हायर एंटीबायोटिक्स की तरफ में जाएंगे, हमारे हॉस्पिटल्स का बिल भी वैसा ही बड़ा बड़ा बनता चला जाएगा। तो हमें अपने शरीर की अपने आप से ये रक्षा करनी है कि इन चीज़ों का हम प्रयोग ना करें या कम से कम करें। दूसरी चीज़ें हैं, जितने प्राकृतिक संसाधन हमारे आसपास में उपलब्ध हैं उनका प्रयोग अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं तो हमारी इम्यूनिटी तो बढ़ती है। ये सर्दी खांसी जुकाम के कारण से अगर हम एंटीबायोटिक वगैरह लेते हैं तो हमारी भूख बढ़ जाती है, हमें वॉमिटिंग सेंसेशन होने लगती है या कभी कभी डायरिया महसूस होने लगता है। तो इन सब साइड इफ़ेक्ट्स को ध्यान में रखते हुए अगर हम प्राकृतिक संसाधन जैसे जो अभी मैंने आपको बताया है उनका अगर आप प्रयोग करते हैं तो डेफिनेटली आपको बढ़िया आराम मिलेगा। आप अपने आप को स्वस्थ और अपनी क्षुधा यानी आपकी भूख हमेशा जागृत रहेगी। आशा है आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में आप ये शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।